हलो एवरिवन, वेलकम टू वेजबाइट्स आज हम शेयर करने जा रहे हैं वेज मसाला सेंडविच की रेसिपी ये एक यूनिक कॉंबिनेशन है मसाला सेंडविच और वेजिटेबल सेंडविच का तो चलिए इसे बनाना शूरू करते हैं वेज मसाला सेंडविच बनाने के लिए हमें चाहिए प्याज, ककड़ी, आलू और टमाटर इन्हें हमने स्लाइस करके लिया है साथ ही हम ले रहे हैं प्रोसेस चीज जिसे ग्रेट कर लिया है थोड़ा सा टोमेटो सॉस और ग्रीन चटनी ग्रीन चटनी कैसे बनानी है, इसका वीडियो हमने पहले शेयर किया है उसकी लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप वहाँ से देख सकते हैं संविच के लिए मैंने लिये वाइट ब्रेट, आप चाहें तो ब्राउन ब्रेट का भी यूज कर सकते हैं साथ ही लिया है बटर, इसके साथ ही मैंने उबले हुए आलू का मसाला तयार किया है इसके लिए मैंने आलू में नमक और हल्दी मिला कर थोड़े से ओईल में जीरा डाल कर इसे फ्राइ कर लिया है अब सबसे पहले सभी ब्रेट स्लाइस पर हम बटर स्प्रैट कर लेते हैं बटर की क्वांटिटी आप अपनी लाइकिंग के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं और यहाँ पर सॉल्टेड या अन्सॉल्टेड किसी भी बटर का यूज कर सकते हैं इसके बाद दो ब्रेट स्लाइस पर हम अप्लाइ करेंगे ग्रीन चटनी अब इस पर डालते हैं उबले हुए आलू का मसाला जो हमने बना कर रखा था इसे ब्रेट स्लाइस पर स्प्रैट कर लेंगे अब रखते हैं इस पर स्लाइस्ट कुकुमबर इसके बाद अरेंज करते हैं स्लाइस किये हुए टमाटर अब रखते हैं स्लाइस किये हुए प्याज एंड में रखते हैं उबले हुए आलू के स्लाइस वेजिटेबल्स की क्वांटिटी और इनका ओर्डर आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं अब उपर से डालते हैं ग्रेटेड चीज बारी है अब सीजनिंग की स्प्रिंकल करते हैं इस पर कुटी हुई काली मिर्च इसके बाद डालते हैं थोड़ा सा चाट मसाला अब डालेंगे थोड़े रेड चिली फ्लेक्स स्प्रिंकल करेंगे हलका सा सॉल्ट अब बची हुई दोनों bread slice पर लगाते हैं tomato sauce इसे bread slice पर अच्छे से spread कunction करेंगे और asemble किये हुए sandwich पर invert करके रख देंगे अब flame on करके रखा है एक दवा इस पर spread करते हैं थोड़ा सा butter अब रखते हैं इस पर assemble किया हुआ sandwich, उपर की और भी इस पर butter लगा लेंगे अब हमें इसे दोनों साइट से golden brown होने तक सेखना है, इसे flip करते हैं, यह देखिए spatula की help से इसे press करते जाएंगे ताकि इसके corners भी अच्छे से सिख जाएं इसे हमें low flame पर सेखना है, इससे यह अच्छा crispy बन करके तयार होगा यह देखिए, दूसरी साइट भी इसी तरह से press करते वे सेख लेंगे ready है sandwich, निकाल लेते हैं इसे plate पर, अब इसे इस तरह से दो पार्ट में cut कर लेते हैं अब करते हैं इसकी plating garnish करते हैं थोड़े से cheese के साथ, लीजिए तयार है masala cheese sandwich enjoy कीजिए इस recipe को और अपने experience हमारी साथ comment box में जरू share करें साथ ही अगर आप हमारी चैनल पर नए हैं तो इसे like and subscribe करना ना भूलें thank you so much for being with us अब कर दोड़ें